नमस्कार मैं हूँ डॉक्टर संजीव कंसलिटन और्थोपेडिक सर्जन देवेपस हॉस्पिल से इससे पहले हमने अपने चैनल पे बात करी थी ACL इंजिरीज के बारे में आज हम जानेंगे एंकल स्प्रेन मतलब पैर की मोच के बारे में एंकल के आसपास कुछ लिगामेंट्स होते हैं जो इसे स्थिर रखते हैं अचानक पैर मुडने की वज़े से ये लिगामेंट्स इंजर हो जाते हैं जिसे हम एंकल स्प्रेन कहते हैं इस परिशानी में पेशेंट को टकने में दर्द होता है, सूजन हो जाती है और लाल या नीलापन पढ़ जाता है अगर आपको टकने में दर्द सहनी हैं तो आप इसका शुरुवाती इलाज घर पर ही कर सकते हैं इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है पहली चीज रेस्ट करें और पैर पर जादा वजन ना डालें रेस्ट करते वक्त पैर को थोड़ा उंचा रखें दो या तीन तकियों के उपर, इससे पैर की सूजन कम होगी शुरुआत में बरफका सेख काफी लाबदायक होता है क्योंकि ये पैर की सूजन को कम रखता है इसलिए रोजाना 3-4 बार 15-15 मिनिट का बरफका सेख जरूर करें अगर आपको कोई लंबी बिमारी नहीं है तो इसके साथ आप कुछ ओवर दा काउंटर पेन किलर्स भी ले सकते हैं ये पेन किलर्स आप सुबह शाम 3-4 दिन लें अगर आपको 3-4 दिन में आराम नहीं लगता तो आसपास के और्थोपेडिक सरजन को ज़रूर दिखाएं क्योंकि आपको फ्रेक्चर हो सकता है वो इसका एक एक स्रे करेंगे और फ्रेक्चर रूल आउट करेंगे अगर आप खेल से जुड़ी किसी भी इंजरी के बारे में जानना चाहते हैं तो कमिंट बॉक्स में जरूर डालें थैंक यू